हे गाइस, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस की ओर से एक नई भर्ती जारी किया गया जिसमें स्पोर्ट पर्सन कैंडिडेट आवेदन करेंगे। ये डायरेक्ट भर्ती है, इसमें एग्जाम आपको नहीं देना है, सीधी वैकेंसी है। आप पेमेंट कैसे करेंगे, कैसे आपको पोस्ट करना है, आवेदन फॉर्म आपको कौन सा पोस्ट करना है, कहां पे जमा करना है, सभी जानकारी यहाँ पे बताने वाले हैं। सो जो भी कैंडिडेट आवेदन फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेंगे तो आपकी जितनी भी डाउट है वो सभी क्लियर हो जाएगी और बिल्कुल आसानी से अपने आवेदन फॉर्म को कंप्लीट सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए डायरेक्ट चलते हैं फॉर्म अप्लाई करने के प्रोसेस पे। आवेदन फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले इस भर्ती के बारे में आपको जानना जरूरी है, जिस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। ये हमारी वेबसाइट है जिसपे आपको डिटेल्स भी मिल जाएगा, आप यहाँ पे आके इसे पढ़ सकते हैं। इस आवेदन फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। चाहे तो आप इस पेज को प्रिंट आउट करेंगे ए फोर साइज में और उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे मांगी जाती है उसे आपको फिलअप करना है, अपने फोटो और सिग्नेचर को चिपकाना है। इसके बाद आपको इसे हेड ऑफिस में जाके जमा करना पड़ेगा। इसके साथ आपको चालान का पेमेंट भी करना पड़ेगा। चाहे तो आप इस प्रकार से इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, चाहे तो आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा, ऑनलाइन इस भर्ती को सबमिट करना है अपने ईमेल आईडी के द्वारा। आपको गूगल में ये पेज ओपन करना पड़ेगा, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आएंगे। सबमिट करने के बाद आपको इसे ए फोर साइज में प्रिंट आउट करनी है अपने सारे दस्तावेज और जो फॉर्म सबमिट करे रहेंगे वो। इसके बाद आपको हेड ऑफिस में लेकर जाके जमा करना पड़ेगा। जब आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी से इसमें लॉगिन करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट का ईमेल आईडी लिखनी है। इसके बाद आपको नीचे करना है, यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करनी है। इसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट का नाम लिखना है। कैंडिडेट का नाम लिखने के बाद कैंडिडेट का फोटो यहाँ पे अपलोड करनी है। वन एम बी की साइज मांगी गई है। ऐड फाइल के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ ब्राउज के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जहाँ पे आप अपना फाइल रखे हैं वहाँ पे जाना है। अपने फोटो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी फाइल यहाँ पे ऐड हो जाएगा। इसके बाद आपको अपने सिग्नेचर को अपलोड करनी है। अपने फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने के बाद नीचे आपको अपने पिता का नाम लिखना है। इसके बाद यहाँ पे माता का नाम लिखना है। आपकी नेशनलिटी क्या है यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है। जेंडर को सिलेक्ट करने के बाद आपको इस कैलेंडर पे क्लिक करना है और अपने डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सर्च करके सिलेक्ट करेंगे। यदि आप यू पी के निवासी हैं तो आप यहाँ पे येस करेंगे, अन्यथा आप नो के ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको अपने कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। अपने कैटेगरी को सिलेक्ट करने के बाद नीचे करना है मैरिटल स्टेटस, आपको बताना है कि शादी हो चुकी है या नहीं हुई है। इसके बाद मोबाइल नंबर आपका यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे ईमेल आईडी आपको लिखनी है। जो ईमेल आईडी से आप वेरीफाई किए हैं वही ईमेल आईडी लिखेंगे। यहाँ पे आपको अपने आधार नंबर को लिखनी है। आधार नंबर लिखने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। जब आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको फी डिटेल्स अपडेट करनी है। अब फी डिटेल्स अपडेट करने के लिए इस पॉइंट को आप बिल्कुल क्लियर समझिए। सबसे पहले आपको ये पेज देखिए ओपन करना है। इस पेज का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, चाहे तो आप इसे प्रिंट आउट करा लीजिएगा।
इसके बाद आपको अपने किसी भी नियरेस्ट एस बी आई bank में जाना है। जाने के बाद आप उनको ये पेज दिखा सकते हैं, तो भी पर आपका चालान पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के लिए देखिए यहाँ पे बताया गया है उत्तर प्रदेश पुलिस रिक्रूटमेंट दो हज़ार बाईस for sport person deposit of challan form एक से इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक। आपको चार सौ रुपीज़ पेमेंट करना है। खाता नंबर यहाँ पे देखिए शो हो रहा है। अगर आप इस पेज पर आएंगे तो यहाँ पे देखिए खाता नंबर एस बी आई का यहाँ पे शो होगा। चार सौ रुपीज आपको पेमेंट करना है। जब आप बैंक में जाके इस खाते में चालान के द्वारा पेमेंट करेंगे तो आपको तीन चालान मिलेगा, जिसमें यहाँ पे तीनों चालान का अलग अलग रोल है। आपको एक चालान अपने पास रखना पड़ेगा, एक चालान बैंक रखेगा और एक चालान जो है आपको हेड ऑफिस पे जाके देना पड़ेगा। तो ये आपको प्रोसेस करना पड़ेगा जब आप इस चालान को सबमिट करेंगे। अब चालान स्लिप जब आपको मिल जाएगा तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे आना है। फॉर्म जब आप सबमिट करेंगे उसी समय आपको यहाँ पे एक यस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें आपसे ये परमिशन मांगा जा रहा है कि क्या आपने पेमेंट कर लिया है। यदि आप पेमेंट कर लिया है तो यहाँ पे आप यस करेंगे। यस करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे चालान की डिटेल्स को ऐड करनी है। सबसे पहले चालान नंबर लिखना है। इसके बाद किस डेट में आपने चालान किया है, यहाँ कैलेंडर पे क्लिक करके अपने डेट को सिलेक्ट करेंगे। डेट को सिलेक्ट करने के बाद उस चालान की जो फोटो कॉपी है उसे आप अपलोड करेंगे। यहाँ पे एक एम बी की साइज मांगी गई है। इसे पी डी एफ चाहे आप जे पी जी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। अपने चालान को अपलोड करने के बाद और चालान की सभी डिटेल्स को लिखने के बाद ही आप नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही नेक्स्ट ऑप्शन पे आ जाएंगे, जहां पे आपको अपने एड्रेस डिटेल्स को सबमिट करनी है। अपने एड्रेस की सभी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स को लिखने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद प्रेफरेंस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। अपने सभी डिटेल्स को लिखने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट ऑप्शन पे आएंगे, जहां पे आपको अपने क्वालिफिकेशन डिटेल्स को ऐड करनी है। सबसे पहले हाई स्कूल की बोर्ड नेम यहाँ पे लिखनी है। इसके बाद हाई स्कूल का पासिंग ईयर लिखना है। इसके बाद हाई स्कूल का रोल नंबर लिखना है। इसके बाद हाई स्कूल की जो सर्टिफिकेट नंबर है वो लिखना है। हाई स्कूल में जो मार्कशीट है उसका सीरियल नंबर लिखना है। इसके बाद हाई स्कूल में टोटल आपका कितना परसेंटेज है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे हाई स्कूल की जो सर्टिफिकेट सनद है उसे ऐड फाइल पे क्लिक करके अपलोड करेंगे। यहाँ पे दसवीं की जो मार्कशीट है उसे ऐड फाइल पे क्लिक करके अपलोड कर लेंगे। हाई स्कूल की सभी डिटेल्स को देने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इंटरमीडिएट की क्वालिफिकेशन की डिटेल्स को ऐड करनी है। जिस प्रकार हाई स्कूल की क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपने लिखा है वैसे ही आपको इसमें लिख लेना है। इंटरमीडिएट की सभी डिटेल्स को देने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन पे आने के बाद अदर क्वालिफिकेशन डिटेल्स मांगी गई है। जिनके पास अदर कोई क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो यहाँ पे ऐड करेंगे। जिनके पास अदर कोई क्वालिफिकेशन डिटेल्स नहीं है वो नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो अगले ऑप्शन पे आ जाएंगे। इसके बाद दो साल की यहाँ पे सर्विस एक्सपीरियंस टेरिटोरियल आर्मी की मांगी गई है।
जिनके पास ये एक्सपीरियंस सर्विस टेरिटोरियल आर्मी के है वो दे सकते हैं, नहीं तो इसे आप खाली छोड़ के नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे आएंगे, एन सी सी बी सर्टिफिकेट मांगी जा रही है। अगर आपके पास एन सी सी की किसी भी प्रकार की सर्टिफिकेट है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यदि आपके पास एन सी सी की सर्टिफिकेट नहीं है तो डायरेक्ट आपको नीचे करना है और नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अगले ऑप्शन पे आएंगे तो ये इंपॉर्टेंट है जिसमें स्पोर्ट की सर्टिफिकेट मांगी गई है, इसमें कोड भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे स्पोर्ट का नाम लिखना है, उसके साथ आपको कोड भी लिखना है। अपने स्पोर्ट के गेम और कोड को लिखने के बाद आपको नीचे करना है। यहाँ पे वही ऑप्शंस आपको दोबारा मांगी जाती हैं, तो आपके पास अगर जितना भी सर्टिफिकेट है वो इसमें ऐड करेंगे, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ देंगे। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही आप अगले ऑप्शंस पे आएंगे। यहाँ पे सबसे पहले स्पोर्ट का नाम लिखना है, इसके बाद फिर से स्पोर्ट का कोड लिख लेना है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि आपका टूर्नामेंट नेम कौन सा है वो आप इसमें लिखेंगे। तो इसे चेक करने के लिए आपको नोटिफिकेशन में विजिट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखेंगे ये ऑप्शन है थ्री पॉइंट थ्री और उसके बाद वन पॉइंट वन वन कहा गया है। तो यहाँ पे ये देखेंगे थ्री पॉइंट थ्री है और वन पॉइंट वन। इसके बाद जो भी आपका गेम लेवल है, नेशनल से या जूनियर सीनियर जिसका भी है, आप उसे इसमें लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद टाइप ऑफ स्पोर्ट लिखेंगे, इंडिविजुअल या टीम के द्वारा। इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन ऑफ टूर्नामेंट नेम लिखनी है, ये भी आपको नोटिफिकेशन में ही मिल जाएगा। ऑर्गेनाइजेशन टूर्नामेंट लिखने के बाद आपको नीचे करना है, आपका कौन सा पोजीशन है वो इसमें सेलेक्ट करना है। आपकी ये सर्टिफिकेट किसके द्वारा ऑथराइज की गई है, आपके एड्रेस सहित इसमें लिखना है। इसके बाद जो आपकी सर्टिफिकेट है उस सर्टिफिकेट को यहाँ पे अपलोड करनी है, ऐड फाइल के बटन पे क्लिक करके। अपने स्पोर्ट की सभी डिटेल्स को लिखने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको अगले ऑप्शन पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। यदि आपके पास कोई और स्पोर्ट लेवल की सर्टिफिकेट है या किसी और ईयर में आपने प्राप्त किया है तो वो आप इसमें ऐड करेंगे। इसे आप खाली छोड़ना चाहते हैं तो खाली छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से अगले स्टेप पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे वही ऑप्शन फिर से दोबारा मिल जाएगा। ये ऑप्शन इसलिए बार बार आ रही है कि आपके पास जितना भी स्पोर्ट का सर्टिफिकेट है, जितने जितने साल का, वो आप एक एक करके इसमें ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने एक घोषणा पत्र का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसे पढ़ लेना है। नीचे करना है, आपको यहाँ इसे एक्सेप्ट करनी है। इसके बाद आपको बटन मिल जाएगा सबमिट का, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक मैसेज मिलेगा, Uttar Pradesh police recruitment and profession board पर आपकी ये जो रिकॉर्ड है वो सक्सेसफुल ऐड कर लिया गया है। रिकॉर्ड आपका सेव होने के बाद इनके द्वारा आपके ईमेल आईडी पर एक मैसेज भेजा जाएगा जिसमें आपके सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स आपको दिखाया जाएगा। मेल आईडी में आपको लॉगिन करना है। मेल आईडी में जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपकी सभी जानकारी दिखाया जाएगा जो आपने फॉर्म सबमिट करते समय डिटेल्स फिलअप किया है। अपने सभी जानकारी को चेक करना है। इसके बाद आपको ए फोर साइज में प्रिंट आउट करना पड़ेगा। प्रिंट आउट करने के बाद आपको अपने दस्तावेज को, जैसे में अपने फोटो और सिग्नेचर, हाई स्कूल बारहवीं की क्वालिफिकेशन या जो भी डिटेल्स आपने दिया है, इसके बाद आपका चालान कॉपी या चालान की ओरिजिनल और उसके बाद आपके स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको एक साथ लेकर जाना पड़ेगा, एक लिफाफे में पैक करके आपको उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के लिए हेड ऑफिस पे जाके जमा करना पड़ेगा। ये नोटिस में मेंशन भी किया गया है। यदि आप इस भर्ती को फिलअप करने के बाद आप अगर पोस्ट नहीं करेंगे, आप हेड ऑफिस पे जमा नहीं करेंगे, तो आपकी जो फॉर्म है वो निरस्त कर दिया जाएगा। यहाँ पे साफ साफ कहा गया है। तो इसे आप अगर पढ़ेंगे, ये नोटिस हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, इसका लिंक आप पढ़ लीजिएगा इसे डाउनलोड करके। इसमें कहा गया है कि अपने आवेदन फॉर्म को आप गूगल के द्वारा भर रहे हैं या आप इस पेज को भर रहे हैं, भरने के बाद आपको हेड ऑफिस पे जाके जमा करना पड़ेगा। हेड ऑफिस पे जमा करने के बाद आपको आवेदन पत्र की अनुक्रमांक संख्या मिलेगी। अनुक्रमांक संख्या जब तक आपको नहीं मिलता है तब तक आपकी आवेदन फॉर्म जो है वो कंप्लीट सबमिट नहीं हुआ रहेगा। जब आपको आवेदन फॉर्म की अनुक्रमांक संख्या मिल जाएगा तब समझ लीजिए कि आपकी आवेदन फॉर्म जमा हो चुकी है, बिल्कुल परफेक्ट। इसके बाद आपकी फॉर्म जो है वो कंप्लीट सबमिट हो जाएगी। यदि आपका आवेदन फॉर्म कंप्लीट सबमिट हो गया है लेकिन आप हेड ऑफिस पे जमा नहीं करेंगे तो आपकी जो फॉर्म है वो निरस्त कर दिया जाएगा। आपको अगर अनुक्रमांक नहीं मिला है तो आपकी जो फॉर्म है वो निरस्त कर दिया जाएगा। तो ये डिटेल्स है इस आवेदन फॉर्म को कंप्लीट सबमिट करने के लिए। आप चाहे किसी भी स्टेट से हैं लेकिन आपको हेड ऑफिस पे जाके इस आवेदन फॉर्म को सबमिट करना पड़ेगा, या आप गूगल से जो भी फिलअप करे रहेंगे उसको आप ए फोर साइज में प्रिंट करेंगे। प्रिंट करने के बाद अपने सभी दस्तावेज के साथ हेड ऑफिस पे जाके जमा करना पड़ेगा। तो ये प्रोसेस है इस भर्ती को कंप्लीट सबमिट करने के लिए। एक नमूने के तौर पे हम इस आवेदन फॉर्म को आपको कंप्लीट सबमिट करके दिखा रहे हैं कि इस प्रकार से आप इस भर्ती को अप्लाई करेंगे। सो वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो गई है लेकिन मैंने आपको यहाँ पे प्रॉपर सभी जानकारियाँ बता दिया है। कोई समस्या अब भी होता है तो हमें आप कॉमेंट करके पूछ लीजिएगा। एंड गाइस, ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। कोई सवाल होता है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।